लखपती दीदी कारकरम के अंतरगत CRP दीदी की सुरू हो गई है ट्रेनिंग CRP के पद पर ट्रेनिंग सुरू हो चुकी है और आपको इसमें कैसे लाभ मिलेगा कैसे कार करना होगा CRP को मान्दे कितना मिलेगा और लखपरी दीदी कारक्रम की अंतरगत मुखह रूब से ये कार क्या करेंगी संपूर जानकारimizi वीडियो में आपको देंगे कार मान्दे योगधा संपूर जानकारी मिलेगी तो आपको बता दे कि सरकार के दोरे जो अजीब का मिशन के अंतरगत स्वयम सायता समू के अंतरगत लखपती दीदी कारकरम सुरू कर दिया गया है तीन साल का यहां लखपती दीदी कारकरम है जिसके अंतरगत समू की दीदियों को लखपती बनाने का कारे किया जाएगा और ये तीन करोड दीदियों को लगपती बनाने का लच रखा गया है तो CRP की ट्रेनिंग लेते हुए यहाँ पर महिलाओं को आप पिक में देख रहे हैं CRP की ट्रेनिंग क्यों दी जा रही है CRP दीदी क्या कारे करेंगी सब जानकारी आप समझ लीजिए सबसे पहले हम आपको बता दे कि जो CRP दीदी यहाँ पर ट्रेनिंग सुरू हो गई जिनकी ट्रेनिंग प्राप्त कर रही है तो हर बिलोग में समु की दीदियों को लगपती दीदी कारकरम के अंतरगत CRP की ट्रेनिंग दी जा रही है CRP के पद पर वे कारे करेंगी गाओं गाओं में जा करके CRP दीदी बनने के लिए आपकी योगता समु में जुड़ी होई होनी चाहिए और अगर आपको पास समु की चिकासी जानकारी है हाइस्कूल इंटर पास है तो आप इसमें ट्रेनिंग ले सकती है इसके लिए आप लोगों को अपने बिलोग पर समपर्क करना होगा समु की दीदियां CRP के पद पर चैनित हो सकती है तो यहाँ पर आपको बता दे कि आपको कारे क्या करना होगा सबसे पहले वे समझ लीजिए जो CRP दीदी लखपती दीदी कारकरम के अंतर का ट्रेनिंग पा रही है इन दीदियों का प्रमुख कार है गाउं गाउं जा करके समुहों में सर्वे करना और समुहों की दीदियों का सर्वे करना की वे किसी रोजगार को कर रही है क्या रोजगार कर रही है उनकी income कितनी होती है महीने की ठीक है तो यहाँ पर यह सर्वे करने का कर रहे इन दीडियों को दिया जा रहा है CRP दीडी को लखपती CRP दीडी सर्वे करेंगी ठीक है तो इन CRP दीडी को यही कार रहेगा गाओं गाओं जाकर के समू की दीदियों का सर्वे करना कम से कम जो दीदिया समूओं में जुड़ी है वो कोई दो परकार से रोजगार से जुड़ी होनी चाहिए समूओं में दो परकार से रोजगार होते हैं एक तो फॉर्म अजीब का होती हैं सारे नौन प्रम ल тजिब का होती है। एक समू की काईडर नौकरियां होती हैं काईडर नौकरियों में बिदुकी बेंक सखी अजीब का सखी पसू में ब Pharaoh पीयार पीयार wacky समू की दिदियां नोकरी कर रही होती हैं पिलस बहुत सारी समू की दिदियां समू से जुड़ने के बाद लोन लिया पैसा लिया दुकाने खोली किसी ने ब्यूटी पलर की दुकान खोली किसी ने गिटी मौरंग की दुकान खोली किसी ने सिलाई की दुकान खोली ऐसे अलग जो दुकान खोलना किसी प्रकार की है जिसे परचून की दुकान हो गई और उपकरण की दुकान हो गई ब्यूटी पालर हो गया ठीक है कोई प्रकार की दुकान अगर आप खोल लेते हैं तो वो होती है नौन फॉर्म अजीब का जिसमें खेती किसानी पसुपालर नहीं करना ह होता है और खेती किसानी पसू पालन है अगर आप कर रहे बकरी पाल रहे हैं भैस पाल रहे हैं यह खेती कर रहे रहे हैं फसल उगा रह रहे हैं तो यह होती है게 फार्म आजीब का तो दो Of प्रकार से आपके रोजगार होते हैं जो समूह में जुड़कर दीदियां करती हैं तो इस प्रकार से इन दीदियों की आमदनी कितनी हो रही है तो देखा जाएगा कि कोई भी समूह की दीदी दो प्रकार के रोजगार से जुड़ी होनी चाहिए अगर वो काईडर के प्रकार पसुपालन करती होगी तो जो उसने पसुपालन कर रखा या खेती कर रही है और प्लस वह पसुपालन कर रही है तो इन दोनों से उसकी आमदनी कितनी हो रही है क्योंकि कोई भी दीदी को अगर लगपती बनाना है तो तीन साल के अंदर अगर लगपती बन जाए यानि एक सा ये महिलाओं को जो है रोजगार से जोड़ना और रोजगार स इनकी क्या इनकम हो रही इसका सरवे करना इसकी रिपोर्ट तयार करना तो ये CRPD ये सरवे करेंगी रिपोर्ट तयार करेंगी लिष्ट बनाएंगी लगपती दीदियों का ठीक है कि समू में जुड़कर काउन को दीदी लगपती बन गई है उनकी इतनी इंकम होने लगी है तो अगर जो दीदी समू से जुड़ने के बाद लगपती बन गई है अच्छा इंकम कर रही है तो उसका लगपती दीदी कार्ड बनाया जाएगा और यह कार्ड बनाने का काम CRP दीदी करेंगी उसको कार्ड दिया जाएगा कार्ड उसका बनेगा तो बापकी समझ में आ गया होगा लगपती दीदी कारकरम के अद्धगा CRP की ट्रेनिंग क्यों कराई जा रही है तो CRP दीदी जो है CRP सक्षी दीदी जा करके गाओं गाओं में लगपती दीदी का सरवेकर के उनका कार्ड बनाएंगी अब आपको बता दें कि इसमें मांदे फिर कितना मिलेगा तो देखिए मांदे के लिए भी कोई गाइड लाइन जारी नहीं हुई है जैसे होगी तो आप लोगों को जानकारी मिल जाएगी फिलाल तो सम्हू में कार याधरित मांदे मिलता है जिस परकार से आप कार करेंगी उसी परकार से आपको मांदे मिलेगा उत्तर परदेश अजीव का मिशन में भी आ चुका है और ये ट्रेनिंग सुरू हो चुकी तो उत्तर परदेश अजीव का मिशन सौहम सायतर समू के अंतगत CRP ट्रेनिंग सु ठीक है वहाँ से पूरी जानकारी लीजिएगा और मान दे इसमें कुछ न कुछ जरूर मिलेगा जल्दी गाइड लाइन आ जाएगी ताकि आप लोगों को इसके मान दे के बारे में भी जानकारी दे दी जाएगी अब लगपती दीदी कारकरम जो लच सरकार ने तीन करोड महिलाओं का रखा है इसमें कैसे लाब सरकार देगी कौन दीदी लगपती दीदी में आविदन कर पाएंगी लगपती दीदी में लाब क्या मिलता है सरकार की तरफ से और लगपती दीदी की सरड़ी में कैसे इसके लिए मैं अगली वीडियो लेकर के आएंगे चैनल को आपको सब्सक्राइब नहीं कर लिजेगा सेकंड चैनल SHGWISE उसको भी सब्सक्राइब कर लिजेगा ताके आपको हर जगा से अपडेट मिलती रहे तो आज की वीडियो में इतना ही आशा करते हैं इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरी जानकारी समझ आई होगी अगली वीडियो देखे ताके आपको आगे भी और जानकारी मिल जाए तो मिलते नेक्स्ट वीडियो में आज की वीडियो में पसंदाइए लाइक और शेयर कर दीजेगा चलेल पर पहली बाराए या अभी तक सब्सक्राइब निक्षा करके जाएगा आज की वीडियो में इतना ही धन्यवाद